नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। Welcome back to my channel. दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। आज मैं कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आई हूँ जो आपके काम को बहुत ही ज़्यादा आसान और बेहतर बनाएंगे। साथ ही में आपके बहुत सारे पैसे और टाइम दोनों ही बचने वाले हैं। तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लगे तो इसे एक लाइक ज़रूर करिएगा। तो बढ़ते हैं आगे और देख लेते हैं आज की सबसे पहले टिप कौन सी है। कई बार हमारे kitchen के काउंटर टॉप या फिर डाइनिंग टेबल पे इस तरीके से केचप सॉस वगैरह गिर जाता है तो हम क्या करते हैं, कपड़े से इसको साफ़ करते हैं। उसके बाद कपड़े को भी हमें कई बार वॉश करना पड़ता है, तो उसकी जगह आप एक और जुगाड़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप ले लीजिए एक थैला और इस तरीके से एक करछी ले लीजिए जो कि आगे से फ्लैट हो, और जो करछी है जो प्लास्टिक के अंदर आप कुछ इस तरीके से फंसाइए और जो केचप है ना वहाँ पर इस तरीके से करछी को ले जाते हुए और प्लास्टिक को ऊपर की तरफ खींचते जाइए। तो ये प्लास्टिक को आप जैसे जैसे ऊपर खींचिएगा ना, सारा केचप जो है वो थैले के ऊपर इस तरीके से आ जाएगा। अलग से आपको कोई भी कपड़े से साफ़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल भी ज़रा सा भी केचप लगा हुआ नहीं है। बस एक हल्के गीले कपड़े से आप इसको इस तरीके से साफ़ कर दीजिए, आपका जो सरफेस है वो अच्छे से क्लीन हो जाएगा। तो जब भी कभी काउंटर टॉप या फिर डाइनिंग टेबल पर इस तरीके से केचप गिर जाए तो आप ईजिली इस तरीके से क्लीन कर सकते हैं और इस तरीके से बस प्लास्टिक का जो थैला है उसको लेकर आप फेंक दीजिए। I hope ये आइडिया आपको ज़रूर हेल्पफुल लगा होगा। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। हम सारी लेडीज़ इस तरीके के आर्टिफिशियल ज्वेलरी पहनते हैं अलग अलग साड़ियों पे अलग अलग सेट लगाकर, लेकिन बहुत लेडीज़ को ये प्रॉब्लम होती है कि जब वो आर्टिफिशियल इयरिंग्स वगैरह जब पहनते हैं ना तो उनके कानों में बहुत ज़्यादा ईचिंग हो जाती है, रेडिश हो जाता है और वो पहन नहीं पाते हैं, बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो इसके लिए आपके साथ दो तीन तरीके शेयर करूँगी, I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो पहला तो ये है, जब भी आप इस तरीके के जब आर्टिफिशियल इयरिंग्स वगैरह पहने और आपको लग रहा है कि हमारे कान में ईचिंग होने वाली है या फिर हमारे कानों में जो है पेन हो जाएगा, तो आप एक काम करिए, जब भी कोई ज्वेलरी आप पहनने वाले हो ना कानों में, तो इस तरीके से लहसुन में जो इयरिंग्स होगी ना उसको इंसर्ट कर दीजिए और इसको 10 से 15 मिनट के लिए आप छोड़ दीजिए। इससे क्या होगा कि लहसुन के जो रस की जो कोटिंग है ना वो आपकी इयरिंग्स पर आ जाएगी और जो लहसुन होता है ना बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक होता है जो कि आपके स्किन पर किसी तरह की इन्फेक्शन होने से बचाता है। तो इस तरीके से जब आप लहसुन में इसको लगा के रखिएगा और इसकी जो कोटिंग पानी की हो जाएगी ना, उसके बाद जब आप कानों में पहनिएगा तो किसी तरीके का इन्फेक्शन है या फिर किसी तरह की एलर्जी आपके कानों पर नहीं होगी। बहुत ही यूज़फुल टिप है, बहुत ही ज़्यादा काम आएगी, ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। I hope ये आइडिया भी आपको ज़रूर यूज़फुल लगा होगा। तो चलिए दोस्तों, एक तरीका और आपके साथ शेयर करती हूँ कैसे आप आर्टिफिशियल ज्वेलरी से अपनी स्किन को सेफली बचा सकते हैं। दूसरा तरीका है कि आप नेल पेंट यूज़ करिए। जो इयरिंग्स के हुक्स होते हैं ना, वहाँ पर आप नेल पेंट की एक कोटिंग कर दीजिए। सबसे बेस्ट होगा कि आप ट्रांसपेरेंट नेल पेंट ले लीजिए, जिससे बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि वहाँ पर आपने नेल पेंट लगाया है। अगर आपके पास नहीं भी है तो भी आप कोई सा भी लाइट कलर का इस तरीके से नेल पेंट लगा लीजिए, जिससे ये आपके डायरेक्ट स्किन से कॉन्टैक्ट नहीं होगा, जिससे किसी तरह की एलर्जी या फिर इचिंग, रेडिश जो आपके स्किन पर हो जाती है ना, वो बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी।
दोस्तों, ये एकदम ट्राई एंड टेस्टेड हैक है, बहुत ही यूज़फुल टिप है, ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपके स्किन पे इस तरह की कभी एलर्जी हो जाती है आर्टिफिशियल ज्वेलरी वगैरह पहनने से तो इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। आई होप ये आइडिया भी आपको ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों, अगर आपको आज के टिप्स यूज़फुल लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक भी करिएगा और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए इयरिंग से ही जुड़ी एक और टिप देखते हैं। कई बार होता है कि जो हमारी इयरिंग्स होती है ना, इनके जो ये तल्ली होती हैं, पेच होते हैं, ये खो जाते हैं। अब कोई इयरिंग है, अब हम उसको पहने कैसे, क्योंकि इसका जो पेच है वो खो गया है। कई बार हैवी ज्वेलरीज वगैरह होती हैं जिनके लिए हम जो वॉशर जो कह लीजिए वो यूज़ करते हैं, जिससे हैवी जो इयरिंग्स है वो लटके ना। तो अगर आपके पास वो सारी चीज़ें नहीं हैं, खो गई हैं, तो आप इस तरीके से जुगाड़ कर सकते हैं। ये जो इरेज़र होता है ना बच्चों के यूज़ करने वाला, वो आप इरेज़र ले लीजिए और उसमें से इस तरीके से छोटा सा पीस आप कट कर लीजिए। और जैसे मैंने यहाँ पे कट करके एक होल कर लिया है जिससे इयरिंग्स को इंसर्ट करने में आसानी हो। उसके बाद आप इसको इस तरीके से इयरिंग में लगा के पहनिए। तो जो इस इयरिंग आपकी जो लटकती थी ना, मतलब बड़ा होल होने के कारण कानों में आप बड़े बड़े इयरिंग्स को पहन नहीं पाते थे, तो आप इस तरीके से अगर रबड़ लगाकर उसको पहनिएगा तो बहुत ही आसानी से आप उसको पहन पाइएगा, ये बिल्कुल भी लटकेगा नहीं। और इरेज़र है पीछे के साइड में रहता है तो बिल्कुल पता भी नहीं चलेगा। तो इस तरीके से आप सेफली इयरिंग को पहन भी सकते हैं और इन आर्टिफिशियल ज्वेलरियों से अपनी स्किन को एलर्जी से बचा सकते हैं। तो ये कुछ तरीके थे जिनको अगर आप अप्लाई करते हैं तो आप बहुत ही अच्छे से अपने इयरिंग्स को वेयर कर पाएंगे। I hope ये आइडिया आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं। कई बार होता है कि इस तरीके की हैवी साड़ियाँ वगैरह जो हम पहनते हैं तो हर पहनने के बाद हम इसको वॉश नहीं करते हैं। कई बार होता है कि इसको हम रिपीट, जैसे दो घंटे के लिए भी अगर हम पहनते हैं तो हम इसको वॉश नहीं कर पाते हैं, क्योंकि इसको ड्राई क्लीन में देना होता है तो हम क्या करते हैं, फोल्ड करके रख देते हैं। लेकिन कई बार होता है कि उस पर कुछ गिर जाता है, जैसे खाना वगैरह गिर गया तो उतना एरिया हमें वॉश करना पड़ता है। घर में ही हम सोचते हैं कि साफ़ करके रख ले, लेकिन ये जो काम वाले कपड़े होते हैं ना, अगर इस पर हम हल्का सा ब्रश चलाते हैं तो जो इसके काम है, जैसे धागे हैं या सितारे हैं, कुछ भी निकलने का डर बना रहता है अगर हम ब्रश से उसको डायरेक्ट साफ़ करते हैं। तो जब भी इस तरीके की साड़ियों पे कोई दाग लग जाए और आपको थोड़ा सा एरिया है और आप सोच रहे हैं घर में ही इसको हम साफ़ कर ले, तो ब्रश से ही बिना साफ ब्रश किए तो साफ़ होगा नहीं। तो आप इस तरीके से एक मोजा ले लीजिए और मोजे के अंदर जो ब्रश है उसको इंसर्ट कर दीजिए, उसके बाद वो एरिया आप क्लीन करिए। तो जो कपड़ा ब्रश में फंस रहा था ना, वो बिल्कुल फंसेगा नहीं, किसी तरीके की आपकी साड़ी पर नुकसान नहीं होगा, कोई भी रेशम या कढ़ाई जो भी होगी वो निकलेगा नहीं। तो इस तरीके से आप ईजिली ब्रश में मोजा लगाकर और अपने कपड़ों को साफ़ कर सकते हैं। I hope ये आइडिया आपको ज़रूर काम आएगा। चलिए अगली टिप देख लेते हैं। दोस्तों, अगर आप भी लोहे की कढ़ाई में खाना बनाते हैं तो नेक्स्ट टिप आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है।
तो क्या होता है ना कि जब भी हम लोहे की कढ़ाई में खाना बनाते हैं और उसको जब वॉश करके रख देते हैं तो आप देखते होंगे कि उसमें बहुत जल्दी जंग पकड़ लेता है। तो क्या हम करें जिससे इसमें बिल्कुल भी जंग ना पकड़े? तो ये बहुत ही अच्छा तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये मेरी रेगुलर की कढ़ाई है, इसमें डेली मैं खाना बनाती हूँ जिससे ये बहुत ही अच्छे से ग्रीस हो चुका है। लेकिन अगर आप कभी कभार लोहे की कढ़ाई में खाना बनाते हैं और उसको वॉश करके रखते हैं और उस पर जंग लग जाता है तो ये आप काम ज़रूर करिएगा। वॉश करने के बाद उसको अच्छे से सुखा लीजिए, हो सके तो धूप में सुखाने के बाद आप उसमें क्या करिए, थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डालकर इस तरीके से हर तरफ उसको फैलाकर ग्रीस कर लीजिए। तो ऑयल लगाने से क्या होता है, इसमें बिल्कुल भी जंग नहीं पकड़ेगा। अभी के समय में क्या है ना, लोग नॉन स्टिक बर्तन की तरफ ज़्यादा चाहने लगे हैं, लेकिन ये जो लोहे की कढ़ाई है ना, हेल्थ वाइज से भी बहुत ही ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल है। अगर इसमें बना खाना अगर आप खाते हैं ना तो आपके बॉडी में आयरन की कमी कभी नहीं होगी। तो जब भी आप इस तरीके से इसको ग्रीस कर लीजिए ना, तो आप क्या करिए कि इस तरीके से पॉलीथीन में लपेट कर उसको रख दीजिए। तो ये जो आपके लोहे के बर्तन है ना, बहुत ही अच्छे से रस्ट फ्री रहेंगे और बहुत दिनों तक ये चलेंगे भी। I hope ये आइडिया आपको ज़रूर पसंद आया होगा, ज़रूर करके देखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टिप देखते हैं। तो यहाँ पर लिया है मैंने आधा बाल्टी के करीब पानी। आप जो चीज़ें इसमें मैं डालने वाली हूँ वो आप पानी की क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आधा बाल्टी पानी लेने के बाद इसमें हम कुछ चीज़ें डालेंगे जो ये सॉल्यूशन को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाएगी। सबसे पहले तो हमें इसमें डालना है एक चम्मच के करीब नमक। उसके बाद हमें इसमें डालना है आधा चम्मच बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डालने के बाद इसमें हमें डालना है विनेगर। तो एक ढक्कन यहाँ पे मैं विनेगर डाल दे रही हूँ। उसके बाद हमें डालना है कंफर्ट। तो एक ढक्कन इतने पानी में आप एक ढक्कन अगर डाल देंगे तो ये भी काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। तो इस तरीके से चारों चीज़ों को डालने के बाद हम इस सॉल्यूशन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये जो सॉल्यूशन बना है ना, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर आपके पास फिनाइल नहीं है, ख़त्म हो गया, तो ये सॉल्यूशन अगर आप बनाकर तैयार करते हैं, उसके बाद इस पानी से अपने घर के फ्लोर को क्लीन करते हैं, पोछा लगाते हैं, तो यकीन मानिए आपके घर में जितने भी बैक्टीरिया होंगे वो सब ख़त्म हो जाएंगे। कोई भी आपको अलग से फिनाइल लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस सॉल्यूशन को बनाने में हमने चार चीज़ों का इस्तेमाल किया है, जिसके कारण ये सॉल्यूशन बहुत ही ज़्यादा पावरफुल बन जाता है। पहला तो हमने इसमें नमक का यूज़ किया है। अगर आप नमक के पानी से पोछा लगाते हैं ना, तो आपके घर की जितनी भी नेगेटिविटी है वो दूर जाती है। और इसमें हमने बेकिंग सोडा और विनेगर का भी इस्तेमाल किया है, जो कि फ्लोर पे लगे हुए जितने जिद्दी से जिद्दी दाग धब्बे होंगे उनको अच्छे से क्लीन करेगा और इंसेक्ट्स वगैरह को दूर करेगा। विनेगर के कारण उसकी जो स्मेल होती है उसके से है ना इंसेक्ट्स बिल्कुल भी नहीं आएंगे। चौथा हमने इसमें यूज़ किया है कंफर्ट। अगर आप पानी में कंफर्ट डालकर पोछा लगाते हैं ना, तो एक घर में बहुत ही प्यारी सी भीनी भीनी खुशबू आएगी। बहुत लोगों को क्या होता है ना, फिनाइल की खुशबू से प्रॉब्लम होती है, उन्हें फिनाइल की खुशबू बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है। तो आप उसकी जगह इस तरीके से कंफर्ट डालकर अगर घर में आप पोछा लगाते हैं ना, तो बहुत ही प्यारी सी एक खुशबू पूरे घर में फैलेगी। तो इस तरीके से आप इस सॉल्यूशन को बनाकर तैयार रखिए। आप यकीन मानिए चार से पाँच दिन आपको पोछा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका फ्लोर जो है वैसे ही चमकेगा और एकदम क्लीन रहेगा। ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। I hope ये आइडिया आपको ज़रूर पसंद आए होंगे।
तो दोस्तों यहीं पर आज की वीडियो का एंड करती हूँ और उम्मीद करती हूँ आज के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आपको ज़रूर हेल्पफुल लगे होंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको इनमें से कौन सी टिप्स सबसे ज़्यादा यूज़फुल लगी है और आप मेरे वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए, इसे फुल वॉच करने के लिए लॉट्स ऑफ थैंक. कल फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.